जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के अपनी अपडेट की हम शुरुआत करने वाले हैं डसाल्ट एविएशन को लेकर आई एक बड़ी अपडेट से। एएनआई की रिपोर्ट में अब ये कंफर्म हो चुका है कि डसाल्ट एविएशन नोएडा में अपनी जो MRO फैसिलिटी है, यानी मेंटेनेंस, रिपेयर और ओवरहॉल फैसिलिटी है, इसको स्टैब्लिश कर रही है, जहां पर वो फ्रेंच ओरिजिन के जो फाइटर जेट हैं इनको सपोर्ट प्रदान करेंगे। आपको बता दें कि भारतीय वायुसेना तकरीबन 50 Mirage 2000 फाइटर जेट्स को ऑपरेट करती है, जो कि हमने 1980 के दशक में फ्रांस से खरीदे थे। इसके अलावा रिसेंट जो प्रोक्योरमेंट हुआ है उसमें 36 Rafale फाइटर जेट्स खरीदे गए हैं भारतीय वायुसेना के द्वारा, और इनको MRO सपोर्ट देने के लिए अब बाकायदा नोएडा में जो फैसिलिटी है ये इस्टेब्लिश करी जाएगी। फ्रेंच फर्म ने ऑलरेडी भारत के रक्षा मंत्रालय को इस बारे में अवगत करवा दिया है और भारतीय वायुसेना को भी इस बारे में बता दिया गया है। आपको बताते चलें कि ये MRO फैसिलिटी काफ़ी हमारे लिए बेनिफिशियल होगी, क्योंकि यहाँ पर ना सिर्फ हमें Mirage 2000 और Rafale जैसे फाइटर्स के लिए सपोर्ट मिलेगा, बल्कि इसके अलावा जो विदेशी Rafale ऑपरेटर्स हैं इनको भी यहाँ से सपोर्ट दिए जाने की बात की जा रही है। आपको एक बात और पता होनी चाहिए कि सिर्फ 36 Rafale ही नहीं, बल्कि आने वाले भविष्य में एडिशनल 26 Rafale जो हैं ये भारतीय नौसेना भी ऑपरेट करेगी और उनके लिए भी जो सपोर्ट होगा वो यहीं से दिया जाएगा। और अगर MRFA होता है और 114 Rafale फाइटर सेलेक्ट कर लिए जाते हैं तो भारत के लिए यहाँ पर चीज़ें और भी ज़्यादा अच्छी होने वाली है। अब डिफेंस एक्सपर्ट इसको अलग-अलग नज़रिए से देख रहे हैं, क्योंकि फ्रांस की कंपनी फिर चाहे सैफरान हो, फिर चाहे वो डसाल्ट एविएशन हो, दोनों इस समय भारत में अपनी जो पकड़ है उसको मजबूत कर रहे हैं और भारत में अपनी एक के बाद एक नई फैसिलिटीज़ को ओपन कर रहे हैं। और ये माना जा रहा है कि उन्हें इस चीज़ का भरोसा है कि अगर MRFA हुआ तो जो Rafale फाइटर्स हैं ये भारत के द्वारा सेलेक्ट किए जाएंगे, और अगर ऐसा होता है तो हमें आने वाले भविष्य में और भी जो प्रोडक्शन लाइन है Rafale की वो तक देखने को मिल सकती है। लेकिन ये सारी चीज़ें MRFA के बाद ही हमें देखने को मिलेंगी। इसके पहले सैफरान ने भी अपनी जो इंजन MRO फैसिलिटी है इसको स्टैब्लिश किया है और अब डसाल्ट एविएशन भी इस कदम, इसमें अपना कदम आगे बढ़ा चुकी है। हमारी अगली बड़ी update defence research and development organisation को लेकर आ रही है। आप सबको पता है कि ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के सक्सेसफुल डेवलपमेंट के बाद जो हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल है ये DRDO के लिस्ट में प्राथमिकता पर है और इसमें DRDO के द्वारा जो कार्य है ये प्रगति में बढ़ाया भी गया है। आपको बता दें कि इसके पहले हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल का जो सफल परीक्षण था इसने हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल के मार्ग को प्रशस्त कर दिया है और माना जा रहा है एक रिपोर्ट के हिसाब से कि जो हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल है यह हमें 2027 से 28 तक देखने को मिल सकती है। ये प्रोजेक्ट विष्णु के अंतर्गत बनाई जाएगी, जहां पर DRDO ने ऑलरेडी जो फ्यूल टैंक है मिसाइल का यह विकसित करना शुरू कर दिया है, या यूँ कह लें उसका फैब्रिकेशन शुरू कर दिया है। यहाँ पर लक्ष्य स्पष्ट है कि भारतीय सेना को हाइपरसोनिक मिसाइल से इक्विप करना, और ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल होगी ये इंडिजिनस टेक्नोलॉजी के साथ हमें देखने को मिलने वाली है। हालांकि इस प्रोग्राम को लेकर अधिक डिटेल तो पब्लिक डोमेन में उपलब्ध नहीं है, लेकिन इस मामले के जानकार लोग ये मानते हैं कि DRDO यहाँ पर इसके जो अलग-अलग वेरिएंट है वो बना सकता है, जो सेना, जो सेना के तीनों अंगों को प्रदान किया जाएगा। हमारी अगली बड़ी अपडेट भारतीय नौसेना के MQ-9 ड्रोन को लेकर आ रही है। आपको याद होगा अभी कुछ दिन पहले भारतीय नौसेना का एक जो MQ-9 ड्रोन है इसमें टेक्निकल फेलियर की समस्या देखने को मिली थी, जिसके बाद इसकी एक जो डिचिंग है वो करवाई गई थी और उसके तत्पश्चात जो इस मामले की जांच है वो शुरू कर दी थी। अब यहाँ पर जो शुरुआती रिपोर्ट सामने आई है उनमें यही बताया जा रहा है कि भारतीय नौसेना का जो M Q nine drone crash हुआ था, इसके पीछे जो पावर जनरेटर है इनका फेलियर था और उसके बाद जो ऑन ऑन बोर्ड बैटरीज हैं ये भी काफ़ी जल्दी ड्रेन हुई थी और उसके बाद ये जो ड्रोन है ये क्रैश हो गया था। हालांकि इस मामले की अभी पड़ताल चल रही है और ये फेलियर क्यों हुआ ये जांच पड़ताल की जा रही है और उसके बाद जो डिटेल रिपोर्ट है ये भारतीय नौसेना के द्वारा सौंपी जाएगी। आपको बता दें कि यह हादसा ऐसे समय पर हुआ है जब कुछ ही दिनों में भारतीय नौसेना अमेरिका के या भारत सरकार सॉरी अमेरिका के साथ इकतीस की संख्या में जो M Q nine drone deal है इसको फाइनलाइज करने वाली है, जिसमें क्रमशः सेना के तीनों अंगों के लिए जो ड्रोन है वो खरीदे जाएंगे। पंद्रह ड्रोन भारतीय नौसेना के लिए तो आठ आठ ड्रोन भारतीय वायुसेना और थल सेना के लिए यहाँ पर आवंटित किए जाएंगे। जैसा कि हम सबको पता है कि Zorawar light tank का डेवलपमेंट एक रिकॉर्ड समय में किया गया है और इस समय इंटरनल ट्रायल्स को पूरा करने के बाद इसको field firing ट्रायल के लिए भेजा गया था। लेकिन अब इस प्रोग्राम में एक बड़ी रिपोर्ट हमें देखने को मिली है। डिफेंस प्रोडक्शन इंडिया के द्वारा रिपोर्ट के माध्यम से अवगत करवाया गया है कि defence research and development organisation के द्वारा जो फर्स्ट फेज का field firing ट्रायल है light tank Zorawar का, ये पूरा हो चुका है और इस दौरान जो रिजल्ट थे वो काफ़ी सकारात्मक थे और जो ऑब्जेक्टिव थे वो पूरे कर लिए गए हैं। अब आपको बताते चलें कि अभी यह सिलसिलेवार कई ट्रायल से गुजरेगा और उसके बाद जो मास प्रोडक्शन है उसकी मंजूरी दी जाएगी। इसको defence research and development organisation के द्वारा विकसित किया गया है, जहां पर DRDO ने लार्सन टुब्रो के साथ कोलैब किया था और दूसरी इंडस्ट्रीज भी इसमें सपोर्ट कर रही हैं। एक बड़ी संख्या में ये टैंक भारतीय थल सेना को दिए जाएंगे। इन टैंक्स की ज़रूरत हमें तब महसूस हुई थी जब चीन के साथ हमारा गतिरोध चरम पर था और चीन ने अपने जो light tank है उनको डिप्लॉय किया था और उसी समय Zorawar light tank का जो शुरुआत है वो हुई थी और अब ये प्रोग्राम एक रिकॉर्ड समय में बन के तैयार हो चुका है, या यूँ कह लें ये प्रोग्राम एक रिकॉर्ड समय में कंप्लीट हो चुका है। हमारी अगली बड़ी update defence research and development organisation के next generation main battle tank programme को लेकर आ रही है, जो कि भारतीय थल सेना की future ready combat vehicle programme की नीड को पूरा करेगा। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि defence research and development organisation अपने next generation main battle tank का जो Critical Design Review फेज है इसको कंप्लीट करने के काफ़ी नज़दीक पहुंच चुका है और बहुत जल्दी जो फाइनल डिज़ाइन है ये फाइनलाइज की जा चुकी होगी और उसके बाद जो टैंक है इस पर काम शुरू किया जाएगा। Next generation main battle tank project काफ़ी महत्वपूर्ण है भारतीय थल सेना के लिए, क्योंकि जब ये प्रिलिमिनरी डिज़ाइन फेज में आया था तो उस दौरान यहाँ पर बहुत सारे बदलाव किए गए थे डिज़ाइन में और अब ये डिज़ाइन काफ़ी रिफाइन हो चुकी है और माना जा रहा है कि अब ये भारतीय थल सेना के रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन में जो रिक्वायरमेंट थी इसको पूरा करने में सक्षम भी है। Next generation main battle tank में हमें बहुत सारी कटिंग एज टेक्नोलॉजीज देखने को मिलेंगी, जैसे कि इसमें हमें नेक्स्ट जनरेशन का एक्सप्लोजिव रिएक्टिव आर्मर देखने को मिलेगा, जो कि एक इन्हेंस प्रोटेक्शन प्रदान करेगा अलग अलग थ्रेट के अगेंस्ट, जैसे कि शेप चार्जेस हो गए या फिर इसके अलावा जो काइनेटिक एनर्जी पेनिट्रेटर्स हो गए, उनसे भी ये सुरक्षा प्रदान करेगा। इसको पावर करने के लिए, यानी कि next generation main battle tank को पावर करने के लिए DRDO के द्वारा विकसित किया गया डेट्रैन 1500 हार्स पावर का जो इंजन है वो इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि इसे एक्सेप्शनल मोबिलिटी और एजिलिटी प्रदान करेगा बैटल फील्ड में। वहीं आप सबको पता है कि मॉडर्न वॉरफेयर में जितनी बड़ी threat anti tank guided missiles होती हैं, उससे कहीं बड़ी थ्रेट अब ड्रोन बन चुके हैं। तो ड्रोन से प्रोटेक्शन के लिए इसमें एक एडवांस एंटी ड्रोन सिस्टम भी इनकॉर्पोरेट किया जाएगा, जो कि एरियल थ्रेट्स को न्यूट्रलाइज करने में सक्षम होगा। इसके अलावा इसमें और भी दो एडवांस फीचर्स हैं, उससे इसको इक्विप किया जाएगा और ये सही मायने में एक next generation main battle tank की भूमिका निभाएगा। अभी कोई स्पष्ट टाइमलाइन तो सामने नहीं आई है, लेकिन अगर हम मीडिया रिपोर्ट्स की बात मानें, उनके हवाले से बात करें, तो मीडिया रिपोर्ट्स में पहले ये कहा गया था कि 2030 तक ये मेन बैटल टैंक हमें देखने को मिल सकता है, जो सबसे पहले टी सेवेंटी टू टैंक्स जो भारतीय थल सेना के हैं इनको रिप्लेस करना शुरू करेगा और चरणबद्ध तरीके से जो पुराने टैंक्स हैं उनको इन्हीं टैंक्स की सहायता से रिप्लेस किया जाएगा। हमारी अगली बड़ी अपडेट DRDO Abhyas को लेकर आ रही है। आप सबको पता है कि एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टैब्लिशमेंट, जो कि DRDO की एक प्रीमियर लेबोरेटरी है, ये इस समय Abhyas high speed expendable aerial target को लोइटरिंग म्यूनिशन और कामिकाजी ड्रोन में कन्वर्ट करने पर काम कर रही है। जो यहाँ अभ्यास, जिसे बेसिकली एरियल टारगेट के तौर पर बनाया गया था, जहाँ पर ये एयर टू एयर मिसाइल और सरफेस टू एयर मिसाइल के टेस्टिंग में काम आता था, लेकिन अब इसे कामिकाजी ड्रोन और लोइटरिंग म्यूनिशन के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाएगा और ये मैन अनमैन टीमिंग ऑपरेशन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। इनिशियली इसे कॉस्ट इफेक्टिव सोल्यूशन के तौर पर विकसित किया गया था, जहां पर मिसाइल ट्रेनिंग प्रैक्टिस जो होती है उसमें ये अपनी भूमिका निभा सके। इसकी रेंज 100 किलोमीटर की है और ये मैक्स 0.5 की स्पीड में उड़ने में सक्षम है और इसका एंड्योरेंस टाइम 45 मिनट का है। और इस समय ADE इसके नए वेरिएंट पर काम कर रही है, जहां पर इसे लोइटरिंग म्यूनिशन और जो ये कह सकते हैं कामिकाजी ऑपरेशन है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।